Hello friends, welcome in Law Guru channel. मैं जितेंद्र कुमार सिंह। आज हम बात करने वाले Equity के बारे में। Equity का अर्थ होता है साम्य। साम्य का अर्थ होता है न्याय करने की भावना, जस्टिस की भावना, ईमानदारी की भावना जो होती है उसे ही Equity कहा जाता है। उदाहरण से समझते हैं। सपोज ए का कोई ज़मीन है और ये ज़बरदस्ती बी के नाम पे ट्रांसफ़र करा दिया जाता है, तो ये का जो ज़मीन है बी का ट्रांसफ़र करा देते हैं, तो लीगली तरीका से देखा जाए तो ये ज़मीन हो गया बी का, क्योंकि जिसके नाम पर ट्रांसफ़र हो जाता है उसका वो ज़मीन हो जाता है। ठीक है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे Equity क्या कहता है कि ये जो है ज़बरदस्ती यानी कि बाई फोर्सफुली ये जो ज़मीन है ए का ट्रांसफ़र किया गया है और ए का ज़मीन वापस मिलना चाहिए। जो जस्टिस की भावना है इसी को Equity कहा जाता है। इक्वालिटी और Equity के बारे में बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि both are equal, but equity और इक्वालिटी दोनों अलग-अलग हैं। इक्वालिटी जो है आर्टिकल 14 के अंतर्गत मेंशन किया गया है। ठीक है दोस्तों, सिर्फ इक्वालिटी प्रोवाइड करना एनफ नहीं है, इक्वालिटी is not enough, क्योंकि इक्वालिटी के बेसिस पर बहुत सारे लोग कुछ कुछ चीज़ों से वंचित रह जाते हैं, इक्वल ट्रीट नहीं हो पाता है। इसलिए उस कंडीशन में Equity होना चाहिए जिससे कि सबको इक्वल ट्रीट किया जा सके। मीनिंग ऑफ Equity, Equity जो वर्ड है रोमन वर्ड इक्विटस से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है इक्वलाइजेशन, लेवलिंग। सिंपल वर्ड में कहा जाए तो equity means everyone is treated the same. ठीक है दोस्तों, सबके साथ इक्वल ट्रीट करना ही Equity कहलाता है। Meaning of equity in literal sense, laws of nature, fairness and justice के बेसिस पर जो बेस्ट होता है उसे ही लिटरल सेंस कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, माने Equity इन लिटरल सेंस कहा जाता है। Meaning of equity in general sense, इसके अंतर्गत nature justice, honesty and right के बेसिस पर बेस्ड होता है। The Judicature Act of 1873 and 1875, ये जो है इसके अंतर्गत कॉमन लॉ कोर्ट और Equity लॉ कोर्ट को दोनों को मर्ज कर दिया गया। इससे पहले क्या था कि दोनों अलग-अलग था, Equity लॉ और कॉमन लॉ दोनों अलग-अलग था और दोनों एक दूसरे के पैरेलल चलता था। ठीक है दोस्तों, और कॉमन लॉ के अंतर्गत तीन कोर्ट था, King's Bench, common bench and exchequer.
इसके अंतर्गत लोगों को जब जस्टिस नहीं मिलता था, जब इसके अंतर्गत जाते थे जस्टिस नहीं मिलता था, तो इस कॉमन लॉ यानी कि इन तीनों कोर्टों से फिर लोग आगे जाते थे और Equity कोर्ट में अपील करते थे और वहाँ से जस्टिस लेते थे। ठीक है दोस्तों, तो आज के डेट में हमारे देश में भी कॉमन लॉ और Equity लॉ से रिलेटेड एक ही साथ देखा जाता है। इसके लिए अलग-अलग प्रोविज़न नहीं है, दोनों एक ही माने एक ही कोर्ट के अंतर्गत सब देखा जाता है। आप समझ गए होंगे। यानी कि जुडिकेचर एक्ट जब बनाया गया उससे पहले Equity लॉ और कॉमन लॉ दोनों अलग-अलग देखा जाता था और दोनों एक दूसरे के पैरेलल देखा जाता था। लेकिन इसके अंतर्गत जब ये एक्ट बनाया गया, इसके अंतर्गत कॉमन लॉ कोर्ट और Equity लॉ कोर्ट को मर्ज करके एक कोर्ट बनाया गया जो अभी भी हमारे देश में चल रहा है। अकॉर्डिंग टू मैन, मैन के द्वारा कहा गया है equity means a body of rules existing side by side the original civil law. जो ओरिजिनल सिविल लॉ था उसके पैरेलल में Equity भी, Equity लॉ चलता था। ठीक है दोस्तों, equity is founded on natural justice. Natural justice पर ये बेस्ड होता है। It is the body of rules and principles which exist side by side the original civil law. Original civil law जो है उसका साइड बाय साइड ये Equity चलता है। It does not supersede the existing law but is a supplementary addition to such law. ये जो है, जो एग्जिस्टिंग लॉ होता है उसको सुपरसीड नहीं कर सकता है Equity, लेकिन उसको सप्लीमेंट्री एडिशन के रूप में काम किया जा सकता है, उसके बेसिस पर डिसीजन दिया जा सकता है। The acts in India which rules of equity, equity, justice and good conscience were expressly laid down during British period. British period के समय the specific relief, relief act 1827 का ये है एक्ट, ये बनाया गया था जिसके अंतर्गत Equity के बेसिस पे ये डिसीजन दिया जाता था। The Indian trust act 1882, the Indian contract act 1872, the transfer of property act 1882 mention किया गया है। दोस्तों अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.